तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू से बनने वाले बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। तो इसके लिए हमने यहाँ पर लिया एक कप मैदा, इसे बाउल में डाल देंगे।
इसी के साथ हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर आधा चम्मच अजवाइन लिए, इसको डाल देंगे। तो इसको हल्का सा क्रश करके डालेंगे, इससे इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। और अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। इस तरीके से मोयन मैदे में अच्छे से मिल जाएगा। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो जिस तरीके से हम पराठे के लिए डो लगा के तैयार करते हैं, उसी तरीके का डो हमें लगा के तैयार करना है। इसी तरीके से हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसको अच्छे से मिलाते जाएंगे। तो डो बन के तैयार है। आप देख सकते हैं इसी तरीके का टाइट डो लगा के तैयार करना है। अब डो अच्छे से फूल जाए, इसके लिए हम इसको कवर करके 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। तब तक हम इसके लिए स्टफिंग बना के तैयार कर लेंगे। तो हमने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें डालेंगे हम दो टेबल स्पून तेल और तेल को गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच हम इसमें राई डाल देंगे, आधा चम्मच हम इसमें सौंफ डाल देंगे। इसी के साथ हमने यहाँ पे आधा चम्मच कुटा हुआ धनिया लिया है, इसको डाल देंगे। और साथ में डालेंगे इसमें थोड़ी सी हींग। हींग का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है तो ज़रूर डालिएगा। अब मसालों को हम कुछ सेकंड तक भून लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर लो कर देंगे ताकि मसाले जले नहीं। तो मसालों को हमने कुछ सेकंड तक भून लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक इंच अदरक, दो हरी मिर्च को क्रश करके लिया है, इसको डाल देते हैं और इनको अच्छे से मिला लेंगे और इनको भी कुछ सेकंड तक भून लेंगे ताकि अदरक का कच्चापन निकल जाए। तो हमने इनको भी कुछ सेकंड तक भून लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो वन फोर्थ चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, साथ ही इसमें डालेंगे वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला। चटपटा फ्लेवर देने के लिए आधा चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर, साथ ही इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और मसालों को अब हम अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम को यहाँ पर लो ही रखेंगे और कुछ सेकंड तक मसालों को भून लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन निकल जाए। तो मसालों को हमने अच्छे से भून लिया है। अब मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप उबली हुई मटर ली है, इसको डाल देंगे। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो मटर को भी हमने अच्छे से मिला लिया है। अब मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के उबले आलूओं को मैश करके लिया है, इसको डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे और मसाले को दो मिनट तक पका लेंगे ताकि आलूओं में मसाला का फ्लेवर आ जाए और मसाला अच्छे से पक जाए। तो दोस्तों, आपको याद दिला दें, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मसाले को पकाते हुए हमें दो मिनट हो चुके हैं, मसाला अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे।
इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और मसाले को हल्का ठंडा होने देते हैं, जब तक आगे की तैयारी कर लेंगे। अब हम यहाँ पे दो तरह की स्लरियाँ बना के तैयार करेंगे। इनका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे आगे चल के मैं आपको बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी लिया है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको साइड में रख देते हैं और दूसरी स्लरी बना के तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर दो चम्मच मैदा लिए, इसको बाउल में डाल देते हैं और अब हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे और इसकी स्लरी बना के तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, ना तो हमें इसे बहुत ज़्यादा पतला बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो हमने इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। दोनों स्लरियाँ बन के तैयार हैं। अब हम इन्हें साइड में रख देते हैं। साथ ही मसाले को रखे हुए थोड़ी देर हो चुकी है, मसाला भी अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें से हम थोड़ा सा बैटर लेंगे और इस तरीके से इसकी बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो हमें इसकी नींबू जितने आकार की बॉल बना के तैयार करनी है, इसी तरीके से हम सारी बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो हमने सारी बॉल बना के तैयार कर ली है। अब हम इन्हें साइड में रख देते हैं। साथ ही डो को रखे हुए भी दस मिनट हो चुके हैं। डो भी अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसको एक मिनट तक अच्छे से मसल लेंगे ताकि डो अच्छे से चिकना हो जाए। तो हमने डो को एक मिनट तक अच्छे से मसल लिया है। अब हम इसकी लोइयाँ काट लेते हैं। तो आप अपनी पसंद के अनुसार बड़ी या छोटी लोइयाँ काट सकते हैं। तो हमने सारी लोइयाँ काट ली हैं। अब इसमें से एक लोई लेंगे और इस तरीके से इसकी बॉल बना के तैयार कर लेंगे। और अब हम इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगा देते हैं और इसको अब हम बेल लेंगे। तो हमें इसे रोटी जितना बड़ा बेलना है। देखिए हमने इसको बेल लिया है। चलिए अब हम इसको प्लेट में रख देते हैं और इसी तरीके से हम सारी रोटियां बना के तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, आप इसे ब्रेकफास्ट में, eveningsnacks में या फिर हल्की फुल्की भूख में झट से बना के तैयार कर सकते हैं। और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं कि आप अगर इन्हें एक बार बनाएंगे तो हर बार इसी तरीके से इन्हें बनाना चाहेंगे। तो हमने सारी रोटियां बेल के तैयार कर ली हैं। अब इनमें से एक रोटी लेंगे, इसको किचन सरफेस पर रख देते हैं और हमने जो घी वाली स्लरी बना के रखी थी उसमें से थोड़ी सी स्लरी इसके ऊपर अच्छे से फैला लेंगे। आप चाहें तो चम्मच की मदद से भी स्लरी को इस पर फैला सकते हैं। अब इसके ऊपर हम दूसरी रोटी रख देते हैं और इसके ऊपर भी हम घी वाली स्लरी को अच्छे से फैला लेंगे। इसी तरीके से हम एक के ऊपर एक रोटियां रखते हुए चारों रोटियों को आपस में अच्छे से चिपका देंगे। तो हमने चारों रोटियों को अच्छे से चिपका दिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा मैदा इस तरीके से फैला लेंगे और अब हम इसको बेल लेंगे। तो हमें इसकी एक बड़ी सी रोटी बेल कर तैयार करना है और रोटी जितना पतला बेलना है। तो दोस्तों, आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है और बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाती है। तो हमने इसकी रोटी बेल के तैयार कर ली है और रोटी जितना पतला बेला है। अब हम इसको इस तरीके से काट लेंगे। आप चाहें तो इसे नाइफ से भी काट सकते हैं। तो हमें इसे चौकोर शेप में काटना है।
अब इसके किनारों को हम इस तरीके से हटा देते हैं। अब हम इसको काट लेते हैं। तो आप चाहें तो कटोरी की मदद से भी इसे गोल गोल काट सकते हैं, लेकिन मैं आज इसको चौकोर शेप में काट रही हूँ। तो हमने इसको काट लिया है। अब हमने जो आलू की बॉल बना के रखी थी, उसमें से एक एक बॉल लेंगे और इस तरीके से इनके बीच में रख देंगे। तो हमने सारी बॉल्स को इनके ऊपर रख दिया है। अब हमने जो मैदे वाली स्लरी बनाई थी, उसको ब्रश की मदद से हम इनके ऊपर चारों तरफ़ से अच्छे से फैला लेंगे। इस तरीके से जब आप इस स्लरी को लगाते हैं, इससे ये तलते समय खुलेंगे नहीं और आपस में अच्छे से चिपक जाएँगे। तो दोस्तों, मैदे की स्लरी को आप चारों तरफ़ अच्छे से लगाइएगा, इससे तलते समय बिल्कुल भी नहीं खुलेंगे और नाश्ता हमारा बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होगा। तो हमने इसको चारों तरफ़ अच्छे से लगा लिया है। अब इसमें से हम एक पीस को उठा लेंगे और इस तरीके से हम इनके दो किनारों को इस तरीके से चिपका देंगे। इसी तरीके से हम चारों तरफ़ से इनको आपस में अच्छे से चिपका देंगे। तो दोस्तों, आप इनको अच्छे से चिपकाइएगा, इससे बिल्कुल भी नहीं खुलेंगे। तो आप देख सकते हैं, देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं। अब हम इनको प्लेट में रख देते हैं। अब मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। इसी तरीके से हम सारे बना के तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों, जब कभी बच्चे बाहर का खाने की जिद करते हैं तो आप उन्हें इस तरीके से बना के खिला सकते हैं। तो हमने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। चलिए, अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने तेल को पहले गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमें हल्का गर्म करना है। अब एक एक करके हम इनको इसमें डाल देते हैं। फ्लेम को अभी यहाँ पर लो रहने देंगे और लो फ्लेम पे हम इनको धीरे धीरे सिकने देंगे। तो दोस्तों, मैंने एक बार में ही सारे डाल दिए हैं। तो जैसे जैसे ये सेकेंगे, अपने आप ही ऊपर आने लगेंगे। तो ये हल्के सिक चुके हैं, आप देख सकते हैं धीरे धीरे ऊपर आने लगे हैं। अब फ्लेम को हम यहाँ पर मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इनको सिकने देंगे। जैसे ये हल्के फ्राई हो जाएँ, हम इनको इस तरीके से पलटते जाएँगे। इस तरीके से चारों तरफ़ से एक से सिकेंगे। तो दोस्तों, ध्यान देने वाली बात, हमें इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही सेकना है। इस तरीके से अच्छे से सिक जाएँगे। अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पे सेकेंगे तो ये बाहर से सिक जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। अगर आप इस तरीके से छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो नाश्ता एकदम क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। तो इनको सीखने में सात से आठ मिनट का समय लगेगा और ये अच्छे से सिक जाएँगे। तो जैसे ये सिकते जाएँ, हम इनको इस तरीके से पलटते जाएँगे। तो इनको सिकते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया सिके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं।
तो बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे ब्रेकफास्ट में, eveningsnacks में या फिर जब कभी कोई मेहमान आ जाए, झट से बना के तैयार कर सकते हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।